नमस्कार दोस्तों, अभी की सबसे बड़ी खबर आपको बता दें कि दोस्तों अभी अभी की बड़ी खबर निकल कर आ रही है। Chief of defence staff Bipin Rawat, जी हां, अभी अभी हेलीकॉप्टर में क्रैश हो गया है, बुरी तरह से जलकर राख हो चुके हैं। साथियों अभी अभी की बड़ी खबर निकल कर आ रही है। जी हां दोस्तों, Bipin Rawat जिंदा जले। जी हां, बाल बाल अभी अभी जी हां दोस्तों बड़ी तादाद में भीड़ इकट्ठी हो चुकी है। ये खबर निकल कर आ रही है, तमिलनाडु के नीलगिरी जिले के कुन्नूर में बुधवार को सेना का हेलीकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त हो गया है, जिसमें chief of defence staff general Bipin Rawat समेत सेना के कई वरिष्ठ अधिकारी सवार थे और एक कार्यक्रम में हिस्सा लेने जा रहे थे। भारतीय वायुसेना ने हादसे के कारणों का पता लगाने की जांच के आदेश दिए हैं। Chief of defence staff general Bipin Rawat को लेकर जा रहे हेलीकॉप्टर के क्रैश होने के बाद वीडियो सामने आया है, जिसमें साफ नजर आ रहा है कि Helicopter Crash होने के बाद भीषण आग लग गई है। हेलीकॉप्टर जिस इलाके में गिरा है वह जंगल का क्षेत्र है। ये हादसा घने कोहरे के बीच, बता दें कि दोस्तों नंजपन चंथिराम इलाके में हुआ है और शुरुआती दृश्यों से हेलीकॉप्टर में आग की लपटें उठती हुई देख रही है। साथ ही आपको बता दें कि सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक हादसे के बाद CDS general Bipin Rawat ठीक है और उन्हें अस्पताल में ले जाया गया है। जानकारी के मुताबिक अब तक 5 बॉडी रिकवर की गई है, 3 घायलों को बाहर निकाला गया है। Bipin Rawat समेत 3 घायलों को अस्पताल ले जाया गया है। सो बता दें कि दोस्तों हेलीकॉप्टर में दोस्तों 14 लोग मौजूद थे, 9 लोगों के नाम आए हैं। हेलीकॉप्टर में जनरल Bipin Rawat और उनकी पत्नी मधुकर रावत अलावा कई सीनियर अधिकारी भी शामिल थे। अभी दोस्तों ये पुष्टि नहीं हो पाई है कि 14 में से कितने की मृत्यु हुई है और कितने अभी बच रहे हैं। अभी देखते हैं दोस्तों, थोड़ी देर में अपडेट आ जाएगा, हम आपको तुरंत अपडेट कर देंगे। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन पर प्रेस करें। Thank you.